हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैक टू माई चैनल मैं संधिया और आप देख रहे हो संधिया सिलाई डिजाइन फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग कॉलर वाले ब्लाउस की सिलाई सीखने वाले हम लोगों ने इसकी कटिंग पिछले वीडियो में देखा था तो जिसने नहीं देखा है जाकर देख लीचेगा तो चलो आज हम लोग यहां पर शिलाई सीखेंगे तो जितने पार्ट हमने कट किया था सारे पार्ट हटा के साइड में रखना है सबसे पहले हम अपना front part ले लेंगे इस तरह से यह हमने front part ले लिया अब यहाँ पर एक एक part complete करेंगे तो इस तरह से सारे part मतलब side में ही रखते जाना है और बस यहाँ पर सबसे पहले एक part लेंगे जो tux वाला है तो इस तरह सबसे पहले हम tux complete करेंगे तो ये सबसे पहले नीचे वाला Tux complete करेंगे इस तरे सियं हमने यहाँपर ETC सिलाइ लगा लिया है तो जैसे हमने यहाँपर Tux complete किया है सेम तरीके से तीनों बाकी के बचले हुए तीनों Tux complete करेंगे तो देखो यहाँपर सिलाइ हमेशा double ही चलानी है जिससे की हमारी सिलाई खुले नहीं और यह जो टक्स डालते हैं यह टक्स खुले नहीं तो इस तरह से हमने यहाँ पर चारो टक्स डाल दिया है अब यह टक्स डालने के बाद जैसे हमारी बेल्ट यहाँ पर कट थी वैसे ही बेल्ट को जोड़ना है तो बस इस तरह से इसको पकड़ने के बाद यहां पर हाफ इंच आगे की साट बढ़ाते हुए यहां पर इस तरह से इसको लगाएंगे तो यह हमने यहां पर इसको ऐसे पकड़ा और बस यहां पर शिलाई लगा देनी है तो गुलाई से हमने शिलाई लगाया अब हम यहां पर उपर से शिलाई लगा बश्रसां के दो कि vide लिए तो यहां पर आ प्र प्रिकी करते हैं तो सब्सक्य BA is होग बॉल्चत करएंगे सब्सक्राइब पती करेंगे तो सब्सक्राइब बाते हूँ पर 남ला है ऋपनाय यहां पर को सब्सक्राइब जोड़ना तो इस तरह हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया इसके बाद इसको पूरा ओपन करेंगे जो मार जीन है उसको हम पट्टी की साइट को फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे अब इसके बाद यहाँ पर इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करेंगे और हाथ से प्रेस करेंगे फि आई पट्टी के लिए पहले तो हमें पट्टी जोड़नी होगी अगर आपके पास मतलब पूरे प्रापर पट्टी है तो फिर बहुत अच्छी बात है जोई नहीं लगानी पड़ेगे बस इस पट्टी को ऐसे रखेंगे रखने के बाद यहां पर सिलाई लगा लेंगे एक आपके पट्टी के सिलाई लगाएंगे 32 100 अच्छी अच्छी नीसिंग लगाएंगे यह हमने यहाँ पर सिलाई लगा दिया तो यह हमारी होग पटी और आई पटी बनके रेडी हो गई है अब होग पटी को यानि की घटवा पटी को बढ़वा पटी के उपर ऐसे रखेंगे और इसे हम पिन से सिक्योर कर देंगे जिससे की बांकी की फिटिंग डालने में हमें असानी रहेगे इस फ्रेंट पर को साइट में रखते हैं अब ले लेते हैं पीछे का पल्ला तो पीछे के पल्ले में जो हमने डाट डाला था वो पकड़ना है और ऐसे सिलाई लगानी है तो जैसे हमने टक्स पर सिलाई लगाया वैसे ही डाट पर भी सिलाई लगानी है तो स्ट्रुटीस दोनों को बाहर की साइड को रस सोल्डेर को ऐसे पकड़ते हुई यहां पर शीलाई लगा देनी है ये हमने यहां पर भी सिलाई लगा हैं तो सीना जैसे हमारा यहां पर था वो 36 साइज का तो 18 हम ले रहे हैं क्योंकि यहां पर हमारा हाफ करके लेना है क्योंकि यह हमारा डवल फूल्ड में यानि के फ्रेंट और बैक दोनों रखा हुआ है आप नीचे की साइट कमर डालेंगे तो जो भी हमारी कमर के यह हमारी 32 साइज थी तो हम 32 का हाफ करके ले रहे हैं 16 इंच तो जितना भी आपका कमर है उसका हाफ करके लेना है और जो सीना है उसका हाफ करके लेना है निशान लगाना है अब उन दोनों निशानों को मिलाते हुए इस तरह से एक लाइन खीज देनी है यह हमने यहां पर ल नीचे की साइट थोड़ा सा निकला हुआ कपड़ा होगा उसे अमें बराबर से कट कर देना है मतलब इतना बराबर नहीं कट करना है थोड़ा सा मारजन छोड के ही रखना है और प है arm को फोल्ड करेंगे और फोल्ड करूट के बाद यहां पर हम उपर से शिलाई लगा देंगे बहस्त हम यहां पर से शिलाई लगा दिया है लिग इससे घरल दो ढिलानागर वहाँ लहां स Avatar विष्ट स्र की तरफ को फोल्ड करेंगे ऐसे और बस यहां पर बड़ी बख्या से सिलाई लगाएंगे क्योंकि यहां पर भी हमें तुर्पाई करनी होती है तो मतलब जब ऐसे सिंपल से स्लीफ हम बनाते हैं तो तुर्पाई कर देती हैं तो ज्यादा अच्छी लगती है और फनीशिंग नाप डालना है तो यह मैं 6 इंच पर नाप डाल रही हूं इस तरह से हमने नाप डाला सेम तरीके से दूसरे साइड भी हमें यहां पर नाप डाल देना है यह हमने यहां पर दोनों स्लेप्स पर नाप डाल दिया है बिल्कुल बराबर से और बस यहां पर इस तरह से लाइन ख लगा देनी है तो देखो यह हमने बराबर से बिल्कुल सिलाई लगा दिया है अब हम इन स्लीफ को क्या करेंगे सीधा कर लेंगे तो दोनों स्लीफ को हमने सीधा कर लिया है और जो ब्लाउज लेंगे वह उल्टा करके लेंगे और स्लीफ को सीधी करके लेंगे ठीक है अब य अंदर डाल देंगे, अपनी स्लीफ को आर मोल के यहां पर डाल दिया और बस यहां पर हम शिलाई लगाएंगे तो इन दोनों शिलाई को जो हमारी फिटिंगे दूनों की फिटिंग ऐसे मिलाएंगे और पूरे मी फार इंच का मार्जीन लेते हुए शिलाई लगाएंगे पास पास में रहे और यह हमने यहां शिलाई लगाया अब जो हमारा ब्लाउज वाला मारजी ने उसको हम फ्रेंट पाइट की साइट को एक तीरा बनाके ऐसे फोल्ड करेंगे और जो हमारा स्लीफ वाला मारजी ने उसको हम उसके अपोजिट साइट इस तरह से तीरा बनाके जिससे कि हमारा कपड़ा इकठा नहीं हो और अच्छिफ नीसिंग से हमारी यहां शिलाई लग जाए और बस इस तरह से यहां पर हम पूरे में शिलाई लगा के कम्प्लीट कर लेते हैं तो यह हमने यहां पर शिलाई पूरे में लगा के कम्प्लीट कर लिया है देख सकते हो तो अब ये sleeves हमने तो जोड़ लिया है, अब इसको मैं पुरा open करके दिखा देती हूँ, आपको ये हमारी sleeves लग चुकी है, अब जैसे हमने ये वाली sleeves लगाया है, सेम तरीके से दूसरी वाली sleeves को भी लगा के complete कर लेंगे, ये हमने दोनों sleeves लगा लिया है, अब नीचे का bottom fold कर जो margin है, दोनों का margin आगे की side, यानि के front part की side को रखना है, और बस इस तरह से नीचे से कटे हुए कपड़े को ऐसे fold करेंगे, और फिर ऐसे शिलाई लगा लेंगे, तो ये भी हम बड़े बग्या से शिलाई लगाएंगे, क्योंकि यहां पर भी हमें तुर्पाई करनी होती है, बलाउस में तो इस तरह से हमने यहां पर शिलाई लगा दिया नीचे की side भी, तो यह हमने bottom complete करा नीचे का, अब हमेरा main चीज आता है, यहां पर color लगानी है, तो color कैसे लगानी है, चलो इसको हम सीखते हैं, तो देखो, यहां पर color जो है हमारी, इसको हम ऐसे ही पेपर पेश्टिंग के side side से शिलाई लगा देंगे, तो यहां पर हम पूरे में शिलाई लगा के complete कर लेते हैं, तो यहां पर हमारा extra fabric था, उसे हमने cut कर दिया है, अब इसके बाद यहां पर हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे, जो हमारा paper pasting उसको अंदर के side को कर देंगे, तो अब यहां पर हम क्या करते हैं, इसको अच्छे से tight करेंगे, इसको हमने सीधा कर लिया है, अब यहां पर उपर से शिलाई लगा लेंगे, तो बस इस तरह से हमने यहां पर सिलाई लगा लिया, और जो हमने paper pasting रखा था ना, वो उल्टे वाले कपड़े में रखा था, और आपके हमारा आगिया सीधे साइड में है, तो इस ठीज़ ध्यान रखना आपका देंगे, यह इसका करेंगे, इसका सेंटर निकालनी के बाद यहां पर हमसें ड्ल्लाओर कर लियाँ कर लियुक अब दोनों पर कटते लगा लियुक तो दोनों का center मिलाते हुए हम यहाँ पर शिलाई लगाएंगे जिससे कि हमारी color जो है वो बिलकुल बराबर बराबर लगे दोनों side को तो यह हमने center पीछे वाले पल्ले की center से और जो हमारा paper pasting का center है इस तरह से रखा रखने के बाद आधा हम इधर शिलाई लगा देंगे और तो हम इस तरह से पहले शुरू करते हैं तो वस इस तरह से यह हम पूरे में शिलाई लगा देते हैं एक साइट यह हमने शिलाई लगा दिया अब थोड़ा सा रूख जाएंगे कम से कम half inch के लगबग अंदर रूखेंगे और वस इस तरह से हमने यहाँ पर जो औरे पट्ट कर लेती थी फिर जो है कॉलर लगाती थी लेकिन आज में क्या कर रही हूं साथ में कॉलर भी बना रही हूं और आगे का पूरा गला भी फोल्ल करेंगे तो यहां पर हमने हाफ इंच आगे की साइट छोड़ते हुए पट्टी को रखा मतलब कॉलर के ऊपर से ही रखना है इसपाहर में पट्टी को रखा और यहां पर जो इसट्रा कयों कि पट्टी थी कुट और फिर इस तरह सेे सिलाई लगा दिया और कहीं पहीं कहीं पी caring presiddy कर ना होगा तो कैसे करेंगे चलो यहां पर मतलब सिलाई लगा दानी है तो अब हम यहां पर सिलाई कैसे लगा प्रफ़ाइब करेंगे जैसे हमने पर पिन लगा दिया था जिससे कि हमारा फैबरिक इधर उधर बिलकुल ना भगे और बस यहां पर अच्छे से सिलाई लगा तो हमने यहां पर पूरे कॉलर पे शिलाई लगा की कम्प्लीट कर लिया है अब इसके बाद यहां पर क्या करें करेंगे आगे की सैट से और सपोल्ड करेंगे यहां पर अधर उलगा की तो यहां पर हम क्या करेंगे इसको अंदर की शैट को फोल्ड करने पहले अगे साइट से अपसी हैं отвाले हैं जो फर यहां पर दोटा से लले करें के सिलाई लगा देंगा। यह आगे साइट लिखेंगे अ पर पूरा है पूरा रहेक आगे से यहां पर पेछ में ब із days उनल है हैं और यहां पर जो हमारा margin है उसको हम अंदर की side को fold करेंगे और जो हमारा fabric यह है उपर वाला तो इसको हम ऐसे fold करते हुए रखेंगे ठीक है और यहां पर आप pin लगाते जो जिससे क्या होगा कि सिलाई करने में आपको आसानी रहेगी तो इस तरह हमने यहां पर इसको ऐसे अंदर के side को fold किया और यहां पर pin लगाया और बस यहां पर अब हम क्या करेंगे उपर से सिलाई लगा लेंगे तो बस यहां पर हम सिलाई लगा लेते हैं तो देखो इस तरह हमने यहां पर सिलाई लगा दिया है तो यह हो गया हमारा गला complete हमारी color भी लगके बनके complete हो गई है यह ब्लाउस बन के रेडी हो गया है आई होप आपको समझ आया होगा और वीडियो भी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है समझ आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल पे नए हो तो चैनल को सिस्क्राइब कर लीजेगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद